हेलो फ्रेंड्स, आज हम टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं वो है pm swanidhi. काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफी ये न्यूज में है pm swanidhi. तो सबसे पहली बात ये समझना है कि pm swanidhi भारत में कब शुरू किया गया और इसका पर्पस क्या है। ठीक है, तो pm swanidhi जो कार्यक्रम है, पहली बात ये हमें समझना है ये है क्या। ठीक है, तो pm swanidhi को समझ लीजिए क्या है। A micro credit facility for the Indian street vendor. फिर से समझिए, a micro credit facility for the street vendor. देखिए, माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटी, ठीक है, माइक्रो क्रेडिट, यस, ठीक है, micro credit facility, micro credit facility for street vendor, street vendor, ठीक है, स्ट्रीट जो वेंडर्स होते हैं उनके लिए, यानी जो लोग फुटपाथ पर सेल करते हैं कुछ छोटे छोटे प्रोडक्ट्स को, उनके लिए शुरू की गई है। और ये शुरू की गई है भारत में 1 जून 2020 को, 2020, यानी 1 जून 2020 को ये शुरू की गई है। एक बात समझ आ गई आपको कि pm swanidhi एक छोटे कर्जदार जो लोग स्ट्रीट वेंडर हैं, जो लोग फुटपाथ पर काम करते हैं, उनके लिए लोन देने के लिए शुरू की गई। ठीक है, अब इसमें कितना लोन दिया जाएगा? इसमें जो लोन दिया जाएगा वो दिया जाएगा 10,000 का। कितने सालों के लिए? 1 ईयर के लिए, 1 ईयर, एक साल के लिए। और इसमें interest subsidy भी दी जाएगी, इंटरेस्ट, ठीक है। और इसमें हाँ, और इसमें ठीक, हाँ, इसमें interest subsidy, interest subsidy का मतलब ये होता है कि आपको जो आपको इंटरेस्ट देना है उसमें सब्सिडी दी जाएगी। और साथ में एक चीज और आपको ध्यान रखना है, इसमें मंथली जो हाँ, monthly cashback है। मंथली क्या है कि कैशबैक है, कैशबैक यानी इस 10,000 को कोई भी street vendor interest subsidy पर ले सकता है और जो सब्सिडी दी जाएगी इंटरेस्ट में वो आपको पर मंथ कुछ ना कुछ वापस भी आएगा। अब ये क्वेश्चन बनेगा कि इसका पर्पज क्या है, तो इसका मैं आपको पर्पज बता दूं। इसका पर्पज ये है कि जो इसमें स्ट्रीट वेंडर में और भी बहुत सारे लोग हैं, खासकर किसान भी आते हैं जो लोग सब्जी बेचते हैं स्ट्रीट पे, तो ये जो किसानों की डबल आय 2022 में करने का प्लान है उसी का हिस्सा करके इसको देखा जा रहा है। ठीक है, अभी क्वेश्चन बनेगा कि जो किसान हैं वो कहां कहां से कर्ज ले सकते हैं, कौन कौन संस्थानों से कर्ज ले सकते हैं। तो आपको मैं बता दूं तो कौन कौन से बैंक हैं जहां से ये किसान लोग कर्ज ले सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना है। तो कौन से बैंक हैं जो प्रोवाइड कर, पहली बात है शेड्यूल ऑल Banks, जो बैंक शेड्यूल हैं, जो अनुसूचित बैंक हैं, यानी जो सरकारी बैंक हैं, वो सभी लोन दे सकते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे समझ लीजिए कि कौन कौन से वो हैं। तो पहला है जो शेड्यूल्ड बैंक है, चाहे आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि वो वहां पे स्पेस कम है, तो कौन कौन से बैंक हैं, तो जो शेड्यूल्ड बैंक है, ठीक है, हाँ ओके, जो शेड्यूल्ड banks हैं वो सबसे पहले तो वो सामने आए हैं। उसके बाद है उसमें RRBs, यानी Regional rural bank, जो Regional rural bank है वो भी इसको लोन दे सकते हैं। उसके बाद है इसमें कोऑपरेटिव Banks, जो कोऑपरेटिव Banks हैं वो भी लोन दे सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कौन है, जो SHG bank है, यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप बैंक है, वो भी दे सकते हैं। ठीक है, SHG self help group जो Banks हैं वे भी, वो भी दे सकते हैं। और उसके बाद है नॉन बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस, ओके, जो नॉन बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी दे सकते हैं। ये बात आपको ध्यान रखना है, नॉन बैंक। अब इसमें यही क्वेश्चन बनेगा कौन कौन से जो बैंक हैं वो इसके तहत लोन दे सकते हैं। तो मैं आपको समरी में समझा देता हूँ बहुत सिंपल फॉर्म में कि what is the Svanidhi. तो Svanidhi a micro credit Micro credit facility for the street vendor, यानी जो लोग फुटपाथ पर कुछ ना कुछ बेचते हैं उनके लिए लघु कर्ज एक व्यवस्था है, पहली बात। दूसरी चीज, इसमें कितना दिया जाएगा? 10,000 फॉर ए ईयर, 10,000 रुपए बिना किसी गारंटी के उन लोगों को दे दिया जाएगा और उसके बाद वो लोग धीरे धीरे इसको किस्तों में चुका सकते हैं। साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको नोट करना है कि इसमें monthly cash back है और interest subsidy है कि जो आपको इंटरेस्ट देना है उसमें भी सब्सिडी दी जाएगी। मान लीजिए इंटरेस्ट अगर 5 रुपए है तो 5 रुपए में 3 रुपए आपको देना है, 2 रुपए सरकार को देना है, इसको हम बोलते हैं interest subsidy. तो ये हो गया। उसके बाद जो कौन कौन बैंक हैं या कौन कौन ऐसी संस्थाएं हैं जो लोन दे सकती हैं, यूपीएससी यहीं से पूछेगा। तो पहला है शेड्यूल banks, जो शेड्यूल बैंक। अब शेड्यूल बैंक क्या होते हैं? जो आरबीआई एक्ट के सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड है, जो आरबीआई एक्ट 1934 है उसके शेड्यूल सेकंड में जो बैंक लिस्टेड हैं उनको हम शेड्यूल बैंक कहते हैं। दूसरी बात, Regional rural Banks, जो आरआरबीज हैं वो भी लोन दे सकते हैं। उसके बाद है कोऑपरेटिव बैंक है, वो भी दे सकते हैं। उसके बाद SHG यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप बैंक है, वो भी दे सकते हैं। और साथ ही जो Non Banking Finance इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी लोन दे सकते हैं। ठीक है, तो सबकी टर्म एंड कंडीशन ये है। तो ये समझ लेना है कि भारत सरकार इस pm swanidhi के तहत जो लोग स्ट्रीट वेंडर हैं, जो लोग मतलब बहुत कम इन्वेस्ट कर पाते हैं और बहुत कम कमा पाते हैं, उनके लिए एक विशेष आर्थिक पैकेज है। और ये उसका भाग है जो हमारे प्रधानमंत्री ने बोला था कि आत्मनिर्भर भारत। तो आत्मनिर्भर के लिए हमें कुछ तो सपोर्ट करना पड़ेगा। तो कोई भी, और मैं बता दूं आपको, सबसे ज्यादा जो रजिस्ट्रेशन आए हैं वो एमपी से आए हैं। जो टोटल रजिस्ट्रेशन आए हैं उनमें 47% एमपी से हैं। ठीक है, तो आप समझ गए कि आत्मनिर्भर जो सपना है, जो विजन है सरकार का, उसी के तहत इसको रखा गया है। और 10,000 रुपए हैं, एक साल के लिए हैं, विदाउट किसी गारंटी, और जो इंटरेस्ट है वो भी सब्सिडी के साथ है और साथ ही monthly cash back है। आपको ये विशेष याद रखना है कि कौन कौन सी संस्थाएं हैं जो लोन दे सकती हैं, तो ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये था हमारा PM Swanidhi scheme. Thank you.